हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और ये है मेरा चैनल Manish Jha. दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों चलिए चलते हैं नए वीडियो की तरफ। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और मैं आज आप लोग के लिए एक नया वीडियो लाया हूँ। दोस्तों, मैं बहुत दिनों से देख रहा था, बहुत सारे क्वेरी आ रहे थे कि जनरेट ईआईडी निकालना कैसे होता है and then generate EID से आप आधार कार्ड कैसे निकालते हो। तो दोस्तों ये चीज़ें मार्केट में कई चल रही थी। पहले तो इसका रेट भी काफ़ी हाई था, पहले लोग पाँच पाँच सौ रुपये, हज़ार हज़ार रुपये, आठ आठ सौ रुपये ले लेकर के एक सिर्फ जनरेट मतलब जो manual duplicate होता था जब आप आधार कार्ड बनाने जाते हो, अगर आपका आधार कार्ड खो गया है, खोने के बाद आप क्या करते हो दोस्तों कि आपके पास कोई डिटेल्स ना होने की वजह से आप नया बनाने जाते हो। और जब नया बनाते हो तो नया बनाने के दोस्तों अभी तो गवर्नमेंट ने 18 प्लस के आधार बंद कर दिए गए हैं, तो न्यू एनरोलमेंट बंद हो चुका है। लेकिन जिन्होंने पहले बनाया था वो लोग एनरोल करते थे, एनरोल करने के बाद क्या होता था कि उनका रिजेक्ट हो जाता था और रिजेक्ट होने के बाद वहाँ पे status शो होता था manual duplicate. तो manual duplicate शो होने का मतलब क्या है दोस्तों कि वहाँ पे लिख के आता है, मैं आपको गूगल पे भी दिखा देता हूँ कैसे होता है। आप मैचिंग डुप्लीकेट्स करके जिसे कहते हैं हम, स्लिप पे आप देखोगे ना ज़्यादातर आप, मैं आपको ये वाला दिखाता हूँ कैसे दिखता है वो। तो फॉर एग्जाम्पल में आप ऐसा देख रहे हो, यहाँ पे देख लो दोस्तों, ये जो इमेज था, इस इमेज में मैं चाहिए तो आपके लिए open image in new tab कर देता हूँ। तो कैसा ये इमेज हम देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हो दोस्तों, मैं इसे जूम कर रहा हूँ। We have found matching duplicates for your enrollment. If you enroll in the past and forgotten your lost number environment, you must be retrieved. तो इस तरीके से आपको अगर दिखता है तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सबसे पहले तो दोस्तों एक प्रोसेस है जिस पे आप 1947 पे कॉल करते हैं। 1947 पे कॉल करने के बाद आप आधार संपर्क केंद्र वाले को बताते हैं कि सर हमारा ये था, अभी ये status शो हो रहा है, कैसे निकाला जाए। वो लोग कंप्लेंट रजिस्टर करते हैं, कभी-कभी देख के डायरेक्टली चेक करते हैं एंड then उनको अगर matching duplicate मिल जाता है डायरेक्टली आपको aadhar number बता दिया जाता है। अदर वे क्या है दोस्तों, तो अदर वे है कि आपको आना है UIDAI के वेबसाइट पे। UIDAI के जैसे वेबसाइट पे आओगे, V U I D A I dot G O V dot I N slash E N, इस तरीके के वेबसाइट पे आपको आना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको करना क्या है दोस्तों, ये राइट साइड में आप बिलो देख रहे हो, यहाँ पे आधार मित्र करके, इस पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों इसका सर्वर बहुत ही स्लो होता है, आप कभी-कभी घंटों भर रात रात में, एक्चुअली इसका सर्वर जो है ना दोस्तों रात में ज़्यादा फास्ट चलता है। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे आया है welcome to Aadhaar, hi I am your Aadhaar Mitra, how may I help you, ask me anything about Aadhaar. तो कुछ भी आधार रिलेटेड आपको इशू है आप इनको पूछिए।
तो यहाँ पे गेट स्टार्टेड करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको वेट करना है, ये तुरंत क्लिकेबल नहीं होता। फॉर एग्जांपल अभी मैंने वेट वेट किया, यहाँ पे आप बोल रहे हो आधार status, यहाँ पे मैंने आधार status टाइप किया, मतलब क्लिक किया है। अगर वो अपने आप शो होता है तो ठीक है, नहीं तो क्या करने वाला हूँ मैं, आधार status टाइप करूँगा दोस्तों। तो let's see, मैंने तो इस पर क्लिक किया हुआ है बट ये वर्क कर रहा है कि नहीं। तो आपको थोड़ा टाइम लेना होता है क्योंकि ये रिस्पॉन्ड बहुत ही ज़्यादा स्लो करता है। तो फॉर एग्जांपल अगर नहीं आ रहा है तो मैं क्या करूँगा, आधार और यहाँ पे status जो उधर दिया हुआ है वो यहाँ पे टाइप कर दूंगा दोस्तों। इस तरीके से हम टाइप करते हैं और आपको भी इसी तरीके से लिखना है। आपको आधार का status जानना है पहले। अगर सर्वर फ्री रहा, इजी रहा, तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको आधार status का कॉलम आ जाएगा। आपको करना क्या है दोस्तों, जो आपका matching duplicate है, जो आपने नया स्लिप बनाया हुआ है वो स्लिप का नंबर कॉपी करिए, इस वाले कॉलम पे आपको जाके पेस्ट करना है और यहाँ पे सबमिट करना है। तो दोस्तों ये जो तरीका है ना सबसे बेस्ट है, आपको कोई ज़्यादा चार्जेस की ज़रूरत नहीं है। केवल पचास रुपये में आप इस तरीके से aadhar number निकाल सकते हो। तो मैं आपको दिखाऊंगा फुल प्रोसेस। अगर यहाँ से मिल पाता है तो वेल एंड गुड, नहीं मिलता है दोस्तों तो मैं उसका भी आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप ले सकते हो। यहाँ देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम यहाँ पे डालने के बाद हमें यहाँ पे शो हो रहा है कि matching E I D is this. पहले मैंने डाला था फोर फाइव ज़ीरो टू, बट यहाँ पे दिख रहा है यहाँ पे ये, तो ये मैचिंग ई I D मिल गया हमें, जिसे हम कॉपी कर लेंगे। ये नया आईडी है जो बन चुका है दोस्तों, मैचिंग ई I D means बन चुका है, और मैचिंग रिजेक्टेड आईडी है, ये एक है मैचिंग रिजेक्टेड आईडी, तो इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ। इस तरीके से हमने कर लिया। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको ये aadhar number इसका मिल सकता है। तो सबसे पहले आपको करना, आपने ये प्रोसेस देख लिया दोस्तों। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपका matching duplicate है वो इसमें एंटर करना है आधार status में जाके। यहाँ से आपने चेक कर लिया, यहाँ से आपको जनरेटेड ई I D मिल गया, ये हमारा matching E I D is this. अब इसे कॉपी कर लेना है, thank you बोल करके इसे कट कर लीजिए, हो गया हमारा काम। यहाँ से हमने आधार से सिर्फ इतना ही काम करना था। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है, how to get Aadhaar number. तो दोस्तों जैसे मैंने पहले बार बताया कि first step is to call on one nine four seven. जो वन नाइन फोर सेवन नंबर है उस पर आप कॉल करिए, वहाँ पे कस्टमर सहायता जो होते हैं वो आपको इस पे आपका aadhar number बताया जाएगा। दोस्तों तो सबसे पहले क्या होगा कि आप जैसे ही ये ई I D डालते हो, ये ई I D डालने के बाद आपको पूछा जाएगा आपका डेट ऑफ बर्थ, आपको डालना है आपका डेट ऑफ बर्थ।
डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद दोस्तों पिन सिटी जो होती है, सिटी का पिन कोड पूछा जाता है, तो पिन कोड डालना होता है। आप जैसे ही ये डालोगे तो वहाँ पे लिखेगा congratulation your Aadhaar is generated, और फिर आपको वहाँ पे देगा ऑप्शन कि press one to know your Aadhaar number. तो जैसे ही आप डालते हो तो आपको आधार नंबर बता दिया जाएगा, उसे आप नोट डाउन कर लीजिए और इस तरीके से आपको आधार मिल गया। बट दोस्तों अगर आपको 1947 पे नहीं मिल पाता है तो दूसरा, दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा जिसके थ्रू आप इजीली आधार नंबर जान पाएंगे और साथ ही आधार का पीवीसी कार्ड जो ओरिजिनल पीवीसी कार्ड होता है वो भी आपको घर पे मिल जाएगा। कैसा लगा दोस्तों? तो ये सबसे बेहतरीन ट्रिक जिसमें आप पचास रुपए, केवल फिफ्टी रुपीज, जो ये माध्यम है इस माध्यम में पचास रुपया लगता है, नॉट मोर देन दैट, क्योंकि फ्री में मैंने आपको E I D number generate, generated वाला कैसे लेते हैं वो दिखा दिया। अब करने क्या वाले दोस्तों, सबसे पहले हम जाएंगे माय आधार पे। आप जाइए माय आधार। यहाँ पे आने के बाद ना दोस्तों सबसे पहले करना क्या है आपको, तो हम करेंगे यहाँ पे जाकर के रिट्रीव आधार नंबर, ठीक है। तो इस तरीके एक प्रोसेस होता है जिसे हम रिट्रीव आधार नंबर, अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो आप यहाँ से कर सकते हो कि एनरोलमेंट आईडी डालोगे। बट दोस्तों हमारे पास एनरोलमेंट आईडी तो है ना, हमें टेंशन किस बात की है, तो हमें ये करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो मैं जो करवाने वाला हूँ वो है ऑर्डर पीवीसी कार्ड। तो ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड दोस्तों, इस तरीके से हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले इसे डालेंगे, यहाँ पे जाएंगे S W R V W F, let's search my mobile number. दोस्तों जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा वो मोबाइल नंबर आप एंटर कर दीजिए, उस नंबर पे आपको ओटीपी आएगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ओटीपी आएगा, इनवैलिड कैप्चा। तो कैप्चा जो है दोस्तों, जैसे कि मैं डाल रहा था तभी इनवैलिड हो गया था, सो हम डालते हैं फिर से। इस तरीके से आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, ओटीपी आपके मोबाइल पे चला जाएगा दोस्तों। तो जैसे ही ओटीपी जाता है, कोई भी मोबाइल नंबर है, ये ज़रूरी नहीं है कि आपका रजिस्टर्ड ही होना चाहिए। सो कोई भी मोबाइल नंबर आपका हो जो आधार से लिंक हो चाहे ना हो, फर्क नहीं पड़ता दोस्तों। सो आपको नंबर डालना है। मैं आपको दोस्तों पूरा कंप्लीट प्रोसेस बता रहा हूँ।
इस कंप्लीट प्रोसेस में आप अच्छी तरीके से जान पाएंगे कि आपका आधार कैसे निकाला जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने जो करवाया वो क्या करवाया था, मैंने आपसे पहला स्टेप करवाया था कि फ्री वाले में हम जनरेटेड ईआईडी निकाल लेंगे। अब जनरेटेड ईआईडी आपके पास है तो टेंशन किस बात की, अब हम करने वाले हैं पेमेंट। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो your SRN number, please use this number for order tracking and correspondence with UIDAI। अब करने वाले हैं दोस्तों हम पेमेंट। पेमेंट करना कितने रुपए का है? ओनली फिफ्टी रुपीज। मैं आपको लाइव प्रूफ दूंगा दोस्तों, ये नहीं कि मैं आपको सिर्फ ऊपर ऊपर से बताऊंगा लोगों की तरह आधा इन्फॉर्मेशन दे करके कि दोस्तों यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ पे करना है और आगे जाना है। नो दोस्तों, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप पा सकते हो नंबर, कैसे पे करने के बाद आपको नंबर डिस्प्ले होता है। तो मैं प्रॉपरली कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा आपको, ताकि आपको भी लगे कि भाई नहीं, जेन्युइनली पूरा प्रोसेस समझाया गया है। एंड then इस प्रोसेस के माध्यम से आप इजीली काम कर सकते हैं दोस्तों। कभी भी खोया हुआ आप अपना पैन नंबर निकाल सकते हैं। तो इसके लिए सबसे बेहतरीन ऑप्शन आपको कहीं नहीं मिलेगा दोस्तों। तो जैसे आपने देखा मैंने यहाँ पे वेरीफाई किया, मेरा नाम शो हो गया। अब मैं ओपन करता हूँ मेरा यूपीआई, जहाँ से हम पेमेंट करने वाले दोस्तों। मैंने यूपीआई पेमेंट का ऑप्शन सेलेक्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे आया मुझे पे करने का ऑप्शन। मैं यहाँ से दोस्तों फिफ्टी रुपीज़ पे कर रहा हूँ। दोस्तों आपने देखा मैंने यहाँ से फिफ्टी रुपीज़ पे किया हुआ है। जस्ट अभी it is in under process. Process होते ही वहाँ पे कंप्लीट शो हो जाएगा दोस्तों। आप देख रहे हो कंप्लीट शो हो गया। इस तरीके से कंप्लीट होते ही O F T E I R ये हमारा वो डालना है ऑप्शन और डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट करना है। दोस्तों डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट हम जैसे ही करते हैं, आप इस स्लिप में देख सकते हो कि आपको आधार नंबर जो है वो आ चुका है। तो दोस्तों आपको अगर श्योर नहीं है कि ये नंबर करेक्ट है कि नहीं है, तो मैं दिखाता हूँ कि मैंने कुछ ही देर पहले इ-, इनका आधार नंबर फाइंड किया हुआ था दोस्तों। तो आप देख सकते हो सेम प्रोसेस सेम नंबर 375 और यहाँ पे आप देख सकते हो 375। केवल पचास रुपये में दोस्तों मैंने आपको ये ऑप्शन दिखा दिया जो कि मार्केट में नहीं मिलता दोस्तों। अगर आप इतना लंबा प्रोसेस नहीं करना चाहते हैं तो सिंपल सा हमारे पास जो लोग भाइयों और जो बिजनेस चलाते हैं, ये तो मेरे इंडिविजुअल दोस्तों के लिए हो गया, जो आम पब्लिक है, आम जनता है, जिन्हें पैसा मार्केट में ना लगे, उनके लिए ये वीडियो था। दोस्तों इस तरीके का प्रोसेस करके आप अपना एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेटेड और सारा ये देख सकते हो, आपके पास पीवीसी कार्ड भी घर पे आ जाएगा। तो मैंने दिखा दिया आपको पूरा प्रोसेस कि पचास रुपया में ही ओनली इन फिफ्टी रुपीज़ आप कैसे manual duplicate से आप अपना आधार नंबर निकाल सकते हो, आपका जनरेटेड ईआईडी निकाल सकते हो और साथ ही पचास रुपये में आप स्मार्ट कार्ड भी पा सकते हो दोस्तों। तो पीवीसी कार्ड जो होता है, स्मार्ट कार्ड गवर्नमेंट वाली आईडी, वो भी आपको मिल जाती है ओनली इन फिफ्टी रुपीज़। तो दोस्तों ये प्रोसेस हो गया आम जनता के लिए जिन्हें पैसे वेस्ट नहीं करने हैं। ये सर्वर वर्क करता रहे तो स्पेशली आप रात के टाइम पे ट्राई करिए तो ज़्यादा फास्ट वर्क करेगा। दोस्तों अगर इसके अलावा जो लोग ये सब चीज़ नहीं करना चाहते हैं, अगर आप लोग ये चीज़ नहीं करना चाहते हैं तो नो वरीज, आप हमें हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हुए नंबर पे व्हाट्सएप करें। दोस्तों कॉल नहीं लग पाता है, इसके लिए मैं कहूँगा कि आप व्हाट्सएप करें। व्हाट्सएप में आप अपना आधार नंबर नहीं, सॉरी, जो जनरेटेड ईआईडी हो तो वो भेजें। अगर वो नहीं है तो आप manual duplicate वाली जो ईआईडी है वो स्लिप हमें सेंड करें। दोस्तों सौ रुपया चार्ज लगता है। आप अगर खुद बिजनेस वाले हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक वेबसाइट है जहाँ के थ्रू आप ईआईडी टू आधार वाला ऑप्शन है, यहाँ पे आप अप्लाई करते हो। यहाँ पे जो आपका जनरेटेड ईआईडी नंबर होता है आप वो एंटर करते हो। फॉर एग्जांपल मैंने ये एंटर किया चौदह डिजिट का और यहाँ से आप अप्लाई करते हो। तो दोस्तों यहाँ देख रहे हो आप hundred rupees, only in hundred rupees आपको इसका नंबर मिल जाएगा। तो जो दो भाइयों अगर इसका आईडी लेना चाहते हैं तो वो आईडी भी ले सकते हैं, अदरवाइज आप डायरेक्टली सीधा रिक्वेस्ट लगाइए। यहाँ से पेमेंट जा चुका है, इधर लिस्ट में शो हो जाएगा कि आधार नॉट जनरेटेड, और जैसे हमारे पास बैकएंड में आ जाएगा दोस्तों तो हम आपको अपलोड करके दे देंगे यहाँ से। तो दोस्तों सबसे पहले वाला प्रोसेस जो मैंने यहाँ पे बताया हुआ है ये वाला ना भूलें। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो महत्वपूर्ण लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो और ज़रा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करिए दोस्तों, ताकि हर भाइयों का पैसा बच सके। थैंक यू दोस्तों।